स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, national association for the blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। नए जमाने का प्रेषित श्री Srikant Bolla. कौन कहता है आसमान में सुराग नहीं हो सकता, तबीयत से एक पत्थर उछालो तो यारो। दुनिया में कोई भी मकाम हासिल करना असंभव नहीं है। कभी हमें ऐसा सोचना ही नहीं चाहिए कि आधुनिक जमाने में लोगों की संवेदनशीलता, सेवाभावी दृष्टिकोण समाज के प्रति अपना दायित्व निभाने वाले दिन ब दिन कम हो रहे हैं। अरे अपना आत्मविश्वास से भरा कदम आगे बढ़ा के तो देखो, हर मुसीबत से सामना करने का हौसला बनाकर आगे बढ़ते रहो। मंजिलें खुद ब खुद आसान होगी। हर मकाम के आगे मंजिलें किसी मकाम पे रुक नहीं सकती, खत्म नहीं होती। हर एक मकाम के आगे नया कदम बढ़ा के जियो। दुनिया झुकती है, झुकाने वाला चाहिए। समाज का दृष्टिकोण बदलता है, बदलने वाला चाहिए। जिसके अंदर आत्मविश्वास, आत्मसम्मान, आत्मविकास की ओर ले जाने की क्षमता, हिम्मत और हौसलों भरी उड़ान लेने की क्षमता होती है, वह चुटकी भर में असंभव को संभव बनाकर दुनिया को चौंका देती है। उसके अंदर समाज परिवर्तन के उपलक्ष्य में धधकती हुई ज्वाला उसे नए जमाने का प्रेषित बना देती है। ऐसा ही एक नए जमाने का प्रेषित Srikant Bolla है, जिसे आज अमेरिका, इंग्लैंड जैसे विकसित देशों में भी दिव्यांगों के प्रति प्रतिकूल आस्था और भेदभावपूर्ण व्यवहार में परिवर्तन लाने हेतु आमंत्रित किया जा रहा है और जो लिड इंडिया की सदस्यता स्वीकार कर यशस्वी उद्योजक होने के प्रादान पर दिन ब दिन नए नए मकाम हासिल कर रहा है। आंध्र प्रदेश का इलाका वैसे ही शिक्षा में पिछड़ा हुआ इलाका माना जाता है। वहाँ ज्यादातर अशिक्षित लोगों की भरमार है या तो अर्धशिक्षित लोग गांव-गांव में बसते हैं। ऐसे सभी लोगों को रोजगार देना भी मुश्किल होता है, क्योंकि वे कभी कौशल विकास की प्रक्रिया से गए ही नहीं, इसलिए वे ज्यादातर मजदूरी करना ही पसंद करते हैं। उस इलाकों के शहरों में भी औद्योगिकरण बड़े स्तर पर नहीं हुआ है, इसलिए रोजी-रोटी कमाना बहुत मुश्किल हो गया है। ऐसे ही मछलीपट्टनम विभाग के सीतारामपुरम नामक छोटे से गांव के बोल्ला परिवार में अंधश्रद्धा पर आधारित देव-देवताओं की विविध स्वरूप की पूजा अर्चना करने की उपरांत श्रीकांत नामक बालक का जन्म हुआ। लंबी प्रतीक्षा के बाद और कठिन व्रत वैकल्यों के अंत में उपलब्ध हुआ यह पुत्र प्रसाद।
जन्म से ही अपने साथ दृष्टिबाधित्व का दोष लेकर आया था। अंधश्रद्धालु रिश्तेदार, पास पड़ोसी और गांव श्रेष्ठियों ने श्रीकांत के पिता को अर्भकावस्था में ही उसे मार डालने की सलाह दी। यह बालक आगे चलकर आपके परिवार पर बोझ बनकर ही रहेगा। ना तो यह आपको बुढ़ापे में सहारा दे सकेगा, ना ही आपके परिवार को अच्छा वारिस सिद्ध होगा। पर ना तो उसके माँ का दिल इतना बेरहम था, ना ही उसके पिता इस सलाह पर राजी थे। महीना एक हजार छह सौ रुपये मजूरी पाने वाले परिवार में श्रीकांत का लालन पालन होने लगा। उचित उम्र में समय पर उसे देहाती स्कूल में दाखिल करा दिया। शिक्षक उसको पढ़ाने में रुचि नहीं रखते थे और वर्गबंधु भी उसे धुतकारते थे। श्रीकांत सबके साथ खेलना चाहता था, पर उसे खेलकूद में हिस्सा लेने से मना किया जाता था। उसे वर्ग के आखिरी लाइन में बिठाया जाता था। नियति अपना खेल खेलती ही रहती है। श्रीकांत के पिता को हैदराबाद में रहने वाले अपने एक स्नेही से पता चला कि वहां दृष्टिबाधित बच्चों के लिए रहिवासी विद्यालय है और उसने सलाह भी दी। अगर आप जीवन में उस बालक का भला करना चाहते हैं तो उसे वहां दाखिल करवाना जरूरी है। श्रीकांत की माता पिता ने बड़ी मानवनौवत के उपरांत वह सलाह मान ली। श्रीकांत वहां जाते ही ब्रेल लिपि सीखकर आसानी से लिखने पढ़ने लगा। वहां के शिक्षक वर्ग भी बच्चों को अच्छी शिक्षा प्राप्त करने के लिए सहयोग देकर प्रेरित करते थे। श्रीकांत वहां जाकर विविध खेल खेलने लगा। शतरंज के खेल में तो वह अच्छा माहिर खिलाड़ी बन गया। उसे ऑडियो बॉल के साथ क्रिकेट खेलना भी पसंद था। श्रीकांत को अपनी शिक्षिका श्रीमती स्वर्णलता से अच्छा लगाव हुआ और उन्होंने श्रीकांत की बुद्धिमत्ता निखारने के लिए अपना ज्ञान दाव पर लगा दिया। कुछ ही बरसों में वह क्लास में हमेशा अव्वल आता रहा। समय के साथ श्रीकांत शालांत परीक्षा में 90 परसेंट गुण लेकर हैदराबाद इलाके में प्रथम स्थान लेकर उत्तीर्ण हुआ। श्रीकांत को अब उच्च माध्यमिक शिक्षा शास्त्र विषय लेकर दाखिला चाहिए था, पर किसी भी शिक्षा संस्था में उसे दृष्टिबाधिता का कारण बताकर प्रवेश नहीं दिया। बहुत कोशिशें की परंतु सब असफल हुई। जिसके अंदर आत्मसम्मान और आत्मविश्वास की ज्वाला धधक रही है, वह यह मामला कैसे छोड़ दे। उसे कला या वाणिज्य शाखा में पढ़ना ही नहीं था। उसने शिक्षा संस्था में उसे शास्त्र शाखा में प्रवेश देने के मामले न्यायालय में अर्जी दाखिल कर दी। उस अर्जी के सुनवाई के बाद शिक्षा संस्थान को श्रीकांत को शास्त्र शाखा में प्रवेश देना ही पड़ा।
इस पढ़ाई के दौरान स्वर्णलता जी ने श्रीकांत को सब पाठ्यक्रम ध्वनिमुद्रित स्वरूप में रिकॉर्ड कर उसकी पढ़ाई में प्रशंसनीय मदद की। श्रीकांत का और न्याय संस्था का निर्णय सही साबित करने के लिए श्रीकांत ने ऊंची छलांग लगाकर वह अट्ठानवे परसेंट लेकर उत्तीर्ण होने वाला आंध्र प्रदेश का पहला दृष्टिबाधित विद्यार्थी था। श्रीकांत के इस यश के सामने कई दृष्टिवान विद्यार्थी फिके पड़ गए। अब श्रीकांत को इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से अभियांत्रिकी क्षेत्र में प्रवेश पाना था। उसने भारत के सभी आईआईटी संस्थाओं में स्पर्धा परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन दिए, लेकिन सभी आईआईटी संस्थानों में उसे दृष्टिबाधित होने के वजह उसे एडमिट कार्ड ही नहीं दिए। सर्वोच्च उड़ान भरने वाला हमारा यह आज का यह वीर कहाँ चूप बैठने वाला था। उसने अमेरिका के विद्यापीठों द्वारा एमआईटी करने के लिए शिष्यवृत्ति पाने के लिए कोशिशें करने लगा। कहते हैं ना, जिसके शब्दकोश से अशक्य नामक शब्द हमेशा के लिए निकाल दिया जाता है, उसे कोई भी बात असंभवनीय नहीं होती। अमेरिका की Massachusetts Institute of Technology, MIT, Stanford, Berkeley और कार्नेजी यह यूनिवर्सिटियों में शिष्यवृत्ति लेकर एमआईटी करने की संधि उपलब्ध हुई और देखते देखते वो एमआईटी की पदवी प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला दृष्टिबाधित व्यक्ति बन गया। अमेरिका में पढ़ते समय उसे अपने प्रमुख मार्गदर्शक और शिक्षक के रूप में ली एंडरसन नामक व्यक्ति का अमूल्य योगदान मिला, जिससे वह एक उच्च शिक्षा प्राप्त, प्रगल्भ, आत्मसम्मान से भरा हुआ यशस्वी व्यक्तित्व बन गया। अमेरिका में एमआईटी प्रशिक्षण के दौरान विद्यार्थियों को नेतृत्वशीलता का पाठ देने के लिए नए-नए आयाम सिखाए जाते हैं। वैसे ही औद्योगिक क्षेत्र में संज्ञात्मक विज्ञान और तंत्रज्ञान के विषयों पर विद्यार्थियों को शिक्षा दी जाती है, ताकि वे अपने समक्ष आने वाले अभियांत्रिकी चुनौती को स्वीकार कर यशस्वीता की ओर कैसे बढ़े। श्रीकांत के विद्यार्थी जीवन में जो छाप शिक्षकों, विद्यापीठों और उद्योग जगत के गणमान्य उद्योजकों पर पड़ी, वे तुरंत ही उसके अंदर आत्मविश्वास, आत्मविकास और आत्मस्वाभिमान की धधकती लौ को पहचान गए। एमआईटी की उपाधि प्राप्त करने के बाद तुरंत ही उसे कई अमेरिकन कंपनियों द्वारा अपने यहाँ काम करने के लिए आमंत्रित किया गया, पर श्रीकांत ने उन्हें विनम्रता से अस्वीकार कर दिया। जो बचपन से भेदभावपूर्ण जीवन जी रहा था, जिसे अपने जीवन के हर मोड़ पर दृष्टिबाधितता होने से नकारा गया था, जिसे खेलकूद, शिक्षा लेने के लिए भी समान संधि विकलांगता की वजह नहीं प्राप्त हुई थी। अमेरिका में अच्छे कमाई वाली नौकरी स्वीकार कर कैसे अपने देश को भूल जाता। श्रीकांत ने मन में ठान ही लिया था कि मैं इस सदी का नौजवान जरूर ही अपने देश में पनप रही इस धारणा मूल्यों और विषम परिस्थिति को बदलने की कोशिश करूँगा। हमारे विकास के क्षेत्र में आने वाली हर रुकावट और बाधा दूर कर समाज को बदलने की यशस्वी कोशिश करूँगा। हमारी योग्यता और काबिलियत साबित करने का इस सुनहरे मौके का लाभ मैं जरूर उठाऊँगा। अकेलापन हमेशा उस व्यक्ति को आंतरिक दृष्टि से बलवान बनाता है, जैसे कि गौतम बुद्ध को उपरति प्राप्त हुई थी। मैं हमारी महामहिम राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम की दूसरी राष्ट्रीय यूथ मूवमेंट लीड इंडिया की योजना के साथ जुड़ा हूँ। मैं उनसे मार्गदर्शन और प्रेरणा भी प्राप्त कर रहा हूँ। तो मैं क्यों न मेरे जैसे दुर्लक्षित अपंगों को आर्थिक आय कमाने की संधि उपलब्ध करवा कर उनके कौशल, शिक्षा, तंत्रज्ञान और अपनी अपनी योग्यताएँ सिद्ध करने के लिए समान संधि उपलब्ध कराऊं। इस निश्चय से भारित श्रीकांत ने अपने आसपास के इलाके का सही ढंग से आकलन कर आसानी से और सस्ते दर पर कच्चे माल की उपलब्धता, अपने उत्पाद उन्मुख विपणन तथा व्यवसाय के लिए प्रशिक्षित दिव्यांगजन के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त की। उन्होंने सन 2011 में समन्वय नामक संस्था स्थापित कर दिव्यांगजनों को रोजगार कमाने के अनुकूल बनाना शुरू किया। 2011 में अपनी सहायक शिक्षिका श्रीमती स्वर्णलता के साथ मिलकर सन 2012 में बोलंट इंडस्ट्रीज की शुरुआत की। इस इंडस्ट्रीज के लिए कच्चा माल खेती के व्यवसाय से फेंक दिए जाने वाले पत्ते और डंडे बन गए, जिससे अलग-अलग आकार की थालियां, डिशेस, कटोरे, चम्मच, ग्लासेस, ट्रे आदि बनाकर बाजार में बेचने के लिए उपलब्ध करवाया। उनकी यह कोशिशें रंग लाई, जिससे सैकड़ों दिव्यांग को काम भी मिल गया और वे अपनी आर्थिक पुनर्वास करने में सक्षम बन गए। समय समय पर इस उद्योग में विकास होता रहा और यह उद्योग तीन राज्यों के चार शहरों में फैल गया। वे राज्य थे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक। बोलंट इंडस्ट्रीज की यह प्रगति देख सब अचंभित हो गए और सन 2016 में Council of Scientific and Industrial Research जैसे भारत की गणमान्य संस्था द्वारा आयोजित समारोह में सर्वोत्कृष्ट उद्योजक होने का तमगा श्रीकांत को हासिल हुआ, क्योंकि उनका उद्योग पूर्णतः पर्यावरण के अनुकूल, प्रदूषण मुक्त और समाज के दुर्लक्षित घटकों को आर्थिक पुनर्वास साधने की संधि देने वाला और मुनाफे का सिद्ध हुआ था। इससे भारत और अमेरिका के बहुत सारे उद्योगपति अचंभित हुए और उन्होंने बोलंट इंडस्ट्री के 10 औद्योगिक संयंत्र शुरू करने में बड़ी भूमिका अदा की।
सन 2016 में सर्ज इम्पैक्ट फाउंडेशन ने आपको प्रमुख निर्देशक के पद पर आसीन किया, जो सन 2030 तक वैयक्तिक तथा औद्योगिक समूह को खास रूप से जल्द से जल्द उभार कर उल्लेखनीय प्रगति करने के ध्येय हासिल करने में लगा हुआ है। सन 2018 तक उन्होंने श्री सिटी में स्वयंचलित यंत्र पर आधारित विकसित संयंत्र शुरू किया, जो पूरी तरह सौर ऊर्जा द्वारा ही चलाया जाएगा। अब तो बोलंट इंडस्ट्री वनस्पतिजन्य विघटन की होने वाली खेती विभाग के फेंक देने वाली चीजें, बेकार कागज, प्लास्टिक, स्टायरोफोम जैसी चीजें कागज बनाने की उद्योग में भी सफल हुए हैं, जिससे वो फार्मा कंपनी पेय उद्योग और केजिंग के लिए कोरोगेटेड बॉक्सेस बनाकर बेच रहे हैं। तिरुमला तिरुपति देवस्थान जैसा मशहूर संस्थान भी बोलंट इंडस्ट्री का एक ग्राहक बना हुआ है। 2018 तक इस कंपनी का कारोबार 150 करोड़ था। वह 2021 में 180 करोड़ तक पहुंच गया और अपेक्षा है कि 2023 के अंत तक बोलंट इंडस्ट्री 250 करोड़ों का कारोबार करने में सफल होकर हजारों दिव्यांगों को रोजगार देने वाला विश्व का पहला और सफल उद्योग साबित होगा। श्रीकांत जी के सपने जो अंतहीन हैं, पर सन 2025 तक वे अपनी कंपनी का कारोबार 2000 करोड़ तक ले जाना चाहते हैं। फोर्ब्स मैगजीन द्वारा आपको आशिया खंड में सबसे ज्यादा प्रगतिशील व्यक्तियों में आपको भारत देश के तीन व्यक्तियों में से एक चुन लिया है। आंध्र प्रदेश के सुप्रसिद्ध सिनेकलाकार और लेखक श्री राजकुमार राव द्वारा भी आपके जीवनी के ऊपर विशेष डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाकर उसे समाज को प्रेरणा देने के लिए प्रदर्शित किया जा रहा है। आपने पर्यावरण सुरक्षा ध्यान में रखकर दुर्लक्षित दिव्यांगजनों का सामाजिक और आर्थिक पुनर्वसन साधने के लिए जो सुप्रसिद्ध औद्योगिक उद्योग शुरू कर उसका अल्पावधि में जो प्रशंसनीय तरक्की करवा ली तथा बेकार प्लास्टिक को इस्तेमाल करने लायक समाज के लिए उपयोगी वस्तुएं बनाकर उसे आर्थिक आय प्राप्त करने के लिए जो समाज हित में जो बहुमूल्य योगदान दिया है, उसके लिए आपको जो भी बड़ा से बड़ा सम्मान दिया जाए वह छोटा ही होगा। आपको आज तक मिलने वाले सम्मानों में एक डिस्टिंग्विश्ड यूथ सर्विस अवार्ड, दो Telugu fine arts society of New Jersey honoured you with youth excellence award, तीन you one दो एनडी प्लेस एट the तिरानवे आरडी इंडिया साइंस कांग्रेस, चार NDTV Indian of the year award 2015, पाँच emerging leadership award by Iclif Malaysia 2016, छः emerging entrepreneur of the year CII दो शून्य एक छः, सात emerging winner in SME pride of Telangana awards 2018।
आठ, business line young change maker award 2018। नौ, declared entrepreneur of the year by One Young World 2019। दस, Nav Nakshatra Sanmanam award by TV नौ 2019। ग्यारह, अवॉर्डेड यंग ग्लोबल लीडर्स 2021 देकर गौरवान्वित किया हुआ है। National association for the blind India Bharat की सबसे बड़ी अंध कल्याण में लिप्त संस्था द्वारा आपको सन 2023 में सर्वोत्कृष्ट उद्योजक सुप्रसिद्ध श्रीमती पिलू डी खंबाटा अवार्ड 2023 अपने स्थापना दिन के उपलक्ष्य में मुंबई में आयोजित कार्यक्रम में देकर गौरवान्वित कर अंध कल्याण के कार्य में प्रशंसनीय योगदान दिया हुआ है। श्रीकांत के सफलता की गाथा कहीं पर भी समाप्त होगी यह संभावना रखना गलत होगा। आज यह 27 साल का नौजवान भविष्य में कौन सी कौन सी नई ऊंचाइयां छूकर अपंग कल्याण के क्षेत्र को एक नया आयाम देगा, इसकी कल्पना करना भी आम लोगों की समझ से परे है। समाज के दिव्यांग व्यक्तियों के प्रति भेदभावपूर्ण व्यवहार, प्रतिकूल भावना और आस्था को बदल देने वाला यह नौजवान अपनी नई क्रांति ज्योत जलाकर मेक इन इंडिया को सफल बनाने में सफलता की राह में चलकर चल पड़ा है और हम अपेक्षा रख सकते हैं कि नया जमाना भी आएगा और अच्छे दिन भी आएंगे, जब विकसित देश भी भारत देश के नौजवान श्री Srikant Bolla को आदर्श मानकर उसके कार्य में अपना सहयोग देने के लिए आकर्षित हुए हैं, तब हमें भी मान लेना चाहिए, गया अंधेरा हुआ उजाला, चमका चमका सुबह का तारा। आने वाली सुबह भी उतनी ही रंगीन होगी जो दिव्यांगों के प्रति भेदभावपूर्ण व्यवहार और दुर्लक्षितता को मिटाकर अपने देश को प्रगत राष्ट्र की श्रेणी में दर्जा दिलाने में सफल होगी। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, national association for the blind, India.